नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम kacche kele ka cutlet बनाना सीखेंगे। इसके लिए हम पाँच मीडियम साइज़ के केले जिसे हमने उबाल लिया था, फिर उसे छीलकर मैशर से उसे अच्छी तरह मैश कर लिया है। उसमें हम दो मीडियम साइज़ के आलू मैश करके डालेंगे, एक बड़ा साइज़ का प्याज बारीक काट के डालेंगे, धनिया पत्ती और तीन हरी मिर्च डाली है। फिर हम उसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच भुना जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसे हम मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें सूजी डालेंगे। हमने इसमें चार चम्मच सूजी डाला है और इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसे हमने अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। देखिए अब ये मिक्स हो चुका है। अब हाथ में हम थोड़ा सा तेल लगाएँगे और इसकी cutlet बनाना शुरू करेंगे। आप इसे टिक्की बोले, कबाब बोले या फिर cutlet बोले, एक ही है। इसे हम इस गोल बनाकर इसे थोड़ा किनारे को अच्छे से शेप देके हम इसे बनाकर सब तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह हमने सब बना लिया है। अब हमने तेल गरम कर लिया है। हमने इसे तेल में डालना है और तेल हमारा गर्म होना चाहिए और हम इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। जब ये नीचे से हल्का लाल हो जाए तब हम इसे पलटेंगे। इसे आराम से हम पलट देंगे। इसे पहले पलटे नहीं, नहीं तो टूट सकता है, इसीलिए जब नीचे थोड़ा लाल हो जाए तब इसे पलटे। इसी तरह हम सारे cutlet को बनाकर तैयार कर लेंगे। हमें इसे एक बार तलने में पाँच मिनट का समय लगा है। देखिए हमारे cutlet तैयार है। इसे आप हरी चटनी के साथ या सॉस के साथ खाएं, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।